नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chaitanya Rathi and welcome to today's video of Trakin Tech. आज मैं आपको बताने वाला हूं पांच पक्के रीजंस क्यों आपने OnePlus 5 खरीदना चाहिए। ये मेरे भी रीजंस है क्योंकि मैं भी रुका हूं कब OnePlus 5 आ रहा है और मैं कब uh, उसे खरीदूं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड।
दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन पे याद से क्लिक कीजिएगा, आपको तुरंत नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे।
हमारा पहला रीज़न ऑफ कोर्स है इसका मशीन, इसका processor, जो पावर ये फ़ोन लेकर आता है। आज का लेटेस्ट क्वालकॉम का जो लेटेस्ट processor है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 835 processor 64 बिट, हमने आज तक सिर्फ दो ही फ़ोन्स में देखा है और वो है सोनी एक्सपीरिया XZ और यूएस वेरिएंट जो आया है सैमसंग S8 का, ये दो ही फ़ोन में देखने को मिला है और OnePlus 5 में हम देखने वाले हैं जो उसके ऑलमोस्ट आधे कीमत में हमें मिलेगा। एंड इसके साथ जब आठ जी बी रैम मिल जाए तो जादू ही जादू होने वाला है। So get ready because this is gonna be the best performance phone for you. Sixty four G B और one twenty eight G B variant का तो हमने बहुत सुना ही है और uh, शायद से ऐसा भी सुनने में आया है कि two fifty six G B का भी एक वेरिएंट OnePlus 5 निकाल सकते हैं। तो uh, ये तो हमें दस दिन में पता चल जाएगा कि क्या पक्का आने वाला है। जो आज तक हमने रूमर्स सुने हैं वो अब धीरे धीरे करके कंफर्म हो रहे हैं। तो पहला रीज़न, पहला तो रूमर यही था कि processor क्या होगा, जो अब कंफर्म हो चुका है। दूसरा हमारा रीज़न जो है डिज़ाइन, इस बार OnePlus थोड़ा हटके कर रहा है, कर्व्ड design आ रहा है OnePlus में पहली बार, जो हम आजकल के लेटेस्ट smartphones में देखते हैं। OnePlus has been working on this design for a long time and finally they are moving towards the curved design. कल रात पीट लाओ जो OnePlus के फाउंडर है, इन्होंने एक फ़ोटो ट्वीट की थी नए OnePlus 5 की। तो ये तो कंफर्म हो गया है कि पीछे उसके ड्यूअल कैमरा है एंड कर्व design है। ड्यूअल कैमरा का फ़ायदा ये होता है कि फ़ोटोज़ ज़्यादा क्लियर आती है। उन्होंने एक लो लाइट रात में लिया हुआ फ़ोटो भी पोस्ट किया है जो बहुत क्लियर दिख रहा है, इतना क्लियर कि आप आसमान के तारे भी उसमें देख सकते हैं। It is that clear. इस बार OnePlus ने, ने पार्टनर किया है DxO के साथ and they have put in a lot of hard work to ensure that the OnePlus 5 comes up with the best camera. Camera can be anywhere between 16 to 23 megapixel. We saw a dual camera setup at the back, but there are also rumors that the front camera will be a dual camera setup, which again will be a first thing in the industry. Next uh, बात जो है क्यों मैं OnePlus 5 खरीदना चाहूंगा, ये है इसका display. The OnePlus 5 comes with a quad HD display which is a 2K display, जो फोन्स के लिए बेहतरीन डिस्प्ले माना जाता है, टॉप ऑफ द लाइन. और uh, अगर आप धूप में भी आप, अपनी स्क्रीन देखते हैं, हमेशा हमें आंखें बहुत स्ट्रेन करनी पड़ती है।
इस फ़ोन में इस डिस्प्ले के साथ आपको आंखें बिल्कुल स्ट्रेन नहीं कर, करनी पड़ेगी, तो आंखों पे जो स्ट्रेस होता है वो डेफिनेटली इस फ़ोन में कम होने वाला है। क्वाड एच डी डिस्प्ले का फ़ायदा ये है कि पिक्चर्स ज़्यादा क्रिस्प दिखेंगे, ज़्यादा शार्प दिखेंगे आपको, जो एच डी स्क्रीन्स में हमें नहीं दिखते हैं। तो definitely this screen is something that we all are looking forward to. Battery की बात करें तो, अ, 3600 एम एच से 4000 एम एच के बीच में इस बैटरी के होने की, अ, के रूमर्स हमने, अ, सुने हैं, जो अब ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुके हैं। तो या अगर आप गेमर हैं, जो आप दिन भर गेम्स खेलते हैं, racing games, high power games जो आप खेलते हैं, या अगर आप जस्ट ब्राउजिंग करते हैं, फेसबुक देखते हैं, यूट्यूब वीडियोस देखते हैं, जिसकी वजह से आपकी बैटरी 1-2 घंटे में पूरी ड्रेन आउट हो जाती है, इस बैटरी के साथ आपका फ़ोन पूरे दिन ज़रूर चलेगा। आज की ये ज़रूरत है कि फ़ोन ज़्यादा देर चले, क्योंकि नहीं तो आजकल, आ, हम देखते हैं मोबाइल फ़ोन बिल्कुल लैंडलाइन के जैसे हो गए। सब जगह लोग, आ, लैंडलाइन अपना फ़ोन के साथ पावर बैंक या चार्जर लेके घूमते हैं, जहाँ चांस मिले प्लग इन कर देते हैं। तो ये होपफुली इस फ़ोन में अब बदलने वाला है। सबसे बड़ा कारण होगी इसकी प्राइस। माना जा रहा है कि, आ, OnePlus 5 sixty four G B variant चौंतीस से पैंतीस हज़ार यानी thirty four thousand to thirty five thousand के बीच होगा, and one twenty eight G B variant can be anywhere between thirty seven to thirty nine thousand. लेकिन OnePlus के जो चाहने वाले हैं एंड इंडियन मार्केट जो है मोबाइल फोन्स का, ये बहुत प्राइस सेंसिटिव मार्केट है। बट फॉर अ फ्लैगशिप अगर ये सब आपको, uh, स्पेसिफिकेशंस मिल रहे हैं तो definitely it is worth the price. 36, 37 के ऊपर अगर प्राइस जाती है तो शायद लोग दो बार सोचेंगे ये फ़ोन खरीदने के पहले। But I think, uh, considering the history, OnePlus will come out with a very competitive price, and, uh, it is for all of us to see what the price will be. OnePlus का लॉन्च हो रहा है India में पहली बार 22 जून को मुंबई में एट द NSCI। टिकट्स, uh, 12 तारीख से आपको उनकी वेबसाइट पे मिलेंगे। So definitely go and, uh, try your luck because you should not miss this live event. We, the Trakin Tech team, will be there at the OnePlus launch, uh, live on the 22nd at Mumbai. So if you are around and you see us, please do come to say hi. We'll be more than happy to talk more about this phone that we all love, which is the OnePlus 5. अगर आप भी हमारे जैसे OnePlus के फैंस हैं and if you like this video, please click on the subscribe button, like the video, share the video, and of course let us know what you think. हमें बताइए आपको इस वीडियो के बारे में, आ, आपके क्या विचार है और OnePlus 5 के बारे में आपके क्या विचार है। आपको अगर और कोई कंफर्म न्यूज़ पता है तो ज़रूर हमारे साथ शेयर कीजिए and we'll be more than happy to share it in our next video.